नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Word में किसी भी पुराने डॉक्यूमेंट को कैसे आप रिपेयर करके एकदम नए डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट करोगे, इसका पूरा प्रोसेस step by step दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे डेस्कटॉप में देखिए मैंने एक इमेज को सेव करके रखा है। इस इमेज को एक बार आपको ओपन करके दिखाते हैं। जब इसमें डबल क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। ये देखिए, ये एक पुराना डॉक्यूमेंट है। इस डॉक्यूमेंट को मैं Microsoft Word में रिपेयर करके एकदम नए डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट करूँगा। तो यहाँ पे इसको एक बार क्लोज़ कर लेंगे। क्लोज़ करने के बाद Microsoft Word को ओपन कर लेंगे। यहाँ पे फिर मैं उस इमेज को इंसर्ट करूँगा। इंसर्ट करने के लिए आपको जाना होगा इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब से यहाँ पे देखिए पिक्चर्स ऑप्शन है, जहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वो पिक्चर मैं यहाँ पे चूज़ कर लूँगा। मेरा पिक्चर डेस्कटॉप में है, मैं डेस्कटॉप में क्लिक करूँगा। फिर आपको यहाँ पे अपना इमेज चूज़ कर लेना है और एक बार इंसर्ट में जाके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही वो पिक्चर जो है वो MS Word में इंसर्ट हो जाएगा। इसके बाद हमको फॉर्मेट टैब से इस इमेज का फॉर्मेट को थोड़ा चेंज कर लेना है। इसके लिए मैं यहाँ पे रैप टेक्स्ट ऑप्शन में जाके क्लिक करूँगा और यहाँ से इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट में जाके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही आप इजीली अपने इमेज को किसी भी जगह पे आप मूव कर सकोगे। अब मैं यहाँ पे इस पेज को थोड़ा छोटा कर लूँगा, जूम को घटा के यहाँ से जस्ट एक बार छोटा करने के बाद इस इमेज को अपने पेज के बराबर सेट कर लूँगा। एकदम पूरा यहाँ से क्लिक करके एडजस्ट कर लेंगे। अब मैं यहाँ पे आपको इस इमेज को एडिट करके दिखाऊंगा। इसके लिए आपको सबसे पहले जाना होगा फॉर्मेट टैब में और यहाँ से पिक्चर स्टाइल्स ग्रुप में आपको क्लिक करना है। जस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे फॉर्मेट शेप ग्रुप में। क्लिक करने के साथ राइट साइड में एक विंडो ओपन हो जाएगा और यहाँ से आपको पिक्चर ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहला जो ऑप्शन है पिक्चर करेक्शंस, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे। सबसे पहले जो ऑप्शन है वो है शार्पनेस, मतलब यहाँ से आप अपने इमेज का शार्पनेस को बढ़ा सकते हैं। तो मैं यहाँ से शार्पनेस को थोड़ा बढ़ा दूंगा, 50% कर दूंगा और शार्पनेस का इफेक्ट आप यहाँ पे अपने इमेज में देख सकते हो। अब यहाँ पे मैं ब्राइटनेस को भी थोड़ा बढ़ा दूंगा। यहाँ पे मैंने 75% कर दिया है ब्राइटनेस को और नीचे कॉन्ट्रास्ट है, इसको भी मैं यहाँ पे 25% कर दूंगा, 25। और इसके साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो ओल्ड पिक्चर था वो यहाँ पे ऑलमोस्ट रिपेयर हो गया है। दोस्तों, अब मैं आपको इस पेज को थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। जस्ट यहाँ पे प्लस में क्लिक करेंगे तो ये पेज जो है वो जूम हो जाएगा। दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं पेज के ऊपर और नीचे की तरफ कुछ एक्स्ट्रा डॉट्स है। इन सारे एक्स्ट्रा डॉट्स को इरेज करने के लिए मैं यहाँ पे शेप का हेल्प लूँगा।
इसके लिए मैं चला जाऊंगा इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद यहाँ पे देखिए शेप नाम का एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे रेक्टेंगल शेप को चूज़ कर लूँगा और जहाँ जहाँ मेरा एक्स्ट्रा डॉट है वहाँ पे उसको ड्रॉ कर लूँगा। ड्रॉ करने के बाद मैं चला जाऊँगा फॉर्मेट टैब में और यहाँ से देखिए शेप फिल ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करके वाइट कलर चूज़ कर लेना है और नीचे शेप आउटलाइन को भी वाइट चूज़ कर लेना है। अब इसको मैं यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर लूँगा और मेरे डॉक्यूमेंट में जहाँ जहाँ इसका ज़रूरत होगा उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। जस्ट इसको लेके सेट कर दूंगा। आप इस रेक्टेंगल को कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी फॉर कॉपी और कंट्रोल वी फॉर पेस्ट कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे ऑलमोस्ट मेरा फाइल रिपेयरिंग का काम कंप्लीट हो गया है। अब मैं इसको एक बार छोटा करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, अब मैं राइट साइड में इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर दूंगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा फाइल जो है वो पूरा रिपेयर होके रेडी हो चुका है। अब इस फाइल को आप इजीली अपने कंप्यूटर में सेव करके रख सकते हो। अब मैं इस फाइल को पीडीएफ फॉर्मेट में सेव करूंगा। इसके लिए मैं चला जाऊंगा फाइल मेनू में और यहाँ से आपको सेव एज में क्लिक करना है। सेव एज में क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है ब्राउज में। ब्राउज में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फाइल का नाम लिखना होगा। मैं यहाँ पे फाइल नेम डॉक्यूमेंट दे दूंगा और नीचे सेव एज टाइप में पीडीएफ चूज़ करूँगा। यहाँ से पीडीएफ चूज़ कर लेना है आपको। जस्ट पीडीएफ को चूज़ करेंगे, उसके बाद कहाँ पे आपको सेव करना है, मैं यहाँ पे डेस्कटॉप चूज़ करूँगा लोकेशन में। जस्ट एक बार सेव में आके क्लिक करूँगा। क्लिक करने के साथ ही आपका फाइल जो है पीडीएफ फॉर्मेट में सेव होने के बाद ओपन हो जाएगा। ये देखिए, अब मैं यहाँ पे इस फाइल को क्लोज़ करूँगा। क्लोज़ करने के बाद डेस्कटॉप में एक बार दिखाते हैं। ये देखिए डेस्कटॉप में डॉक्यूमेंट नाम से मेरा फाइल जो है वो सेव हो गया है। जस्ट इसको एक बार ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखिए मेरा जो फाइल था वो यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट में सेव हो गया है। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप किसी भी पुराने डॉक्यूमेंट को इजीली रिपेयर कर सकते हो Microsoft Word में। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.